वेल्कम टू मैं चैनल फ्रेंड्स एक ऐसा मोबाइल होल्डर जो कि कार यूजर्स के लिए है बहुती किफायती और बहुती बढ़िया कॉलेटी बहुती कलर्फुल कॉलेटी बयाता है तो अभी मैं यह जो हैंगिंग मोगैल हैंगिंग स्टैंड है यह लेकर गाड़ी में आया हूँ इसको देखना है में कहां लगा सकते हैं मतलब जिससे हम घर सामने ज़रूत पढ़ने पर हमें वीडियो भी लेना पड़े इससे तो हमारे लिए इजी हो इसलिए मैं अभी आया सवाल होना चाहिए क्योंकि हमारा फोन जो है वो यहां पर ऐसे आड़ा आ जाएगा लेकिन एकदम सामने हो सकते हैं यहां लगा लिया यह मिरर के पास में तो ज्यादा बेटर है इससे थोड़ा सा साइड भी हमें देखने में इजी रहेगा तो मैं यहां लगा लेता हूँ इसके उपर यह पनी है यह पनी में निकाल लोगा दो कुला असरा पर कुछ गलू टाइप अलगा हुआ है ठीक है यह हमें चिपका देना है चिपका देना मतलब यह वन टाइम जो है वो जहां लगाना है वही लगाना बेटर रहेगा उसके बाद हम कई और लगाने जाएंगे तो हो सकता है इससे थोड़ा सा ग्लू खराब हो जाए यह जगा थोड़ी सी क्लीन कर लेता हूँ कपल तो ऐसा को ऐसा लगाना प्रेफर करूंगा यहां पर चिपका दू चलो चिपका देते भाई यह लगा दिया मैंने उसके बाद में इसका सक्षन जो है वो क्लिप बंद कर देता हूँ होप कि यह निकले नहीं जल्दी और इसका डियूराबिलिटी अच्छा है वैसे स्टिक काफी अ मैं देखता हूँ मैं इसका सक्षन खूल दिया है और इसको अगर निकालना है तो बूड़ा सा मुश्किल है क्योंकि इसमें एक स्टिक दिया हुऊ है वो स्टिक चिपक गया तो यह निकलेगा नहीं तो इसको में वापस से काफ कर देता हूँ और इसको मोबाइल माउंट क थोड़ा लूज करना पाड़ेगा एसा को कि कि एसा जैसा भी हम पसंद है उस एंगल में इसको रखके mobile hang कर सकते हैं तो भाईसाब मैंने यहां पर अपना mobile hang कर दिया है अगर मैं अपना वीडियो निकालना चौब तो मैं वहां से अपना वीडियो भी निकाल सकता हूं और अगर मुझे साइड मतलब मैंने रोड का अगर वीडियो भी आपको दिखाना है तो वो कुछ ऐसा दिखेगा तो यह ऐसा जूम 0.5 एक्स पे है इसको मैं 1 पे अगर करता हो तो यह कुछ वीडियो आने वाला है वीडियो का थोड़ा और सरका देते तो अपना जो वीडियो है पूरा का पूरा इससे कैप्चर हो जाएगा अगर मैं 2 पे जाके सेलेट करके अगर वीडियो ग्राफिक करने की कोशिश करूँगा तो कुछ ऐसा आएगा तो यह डिपेंड करता है आप कैसे वीडियो बनाने वाले हो उसके उपर यह अपना एक रास्ता है जो प्रॉपर वे से इसका वीडियो आने वाला है इसमें कैसा लगा आपको यह वीडियो कमेंट करके बताना और अगर यह माउंट पर्चेस करना है आपको तो मैं लिंक दे दूँगा उससे आके आप पर्चेस कर सकते लगबग 1.500 रुपे के अंदर आया हुआ है इसका जो ग्रीप है ग्लास से बहुत बढ़िया है जाहे तो आप इसको यहाँ पर भी माउंट कर सकते मैं एक बार कोशिश करूँगा अगर वहाँ से निकलता है तो डैश बोड पर माउंट होता है तो माउंट करके देखेंगे एक बार इसको चलिए दोस्तों मिलते अगले वीडियो में तब तक के लिए टेक क्यार बाई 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 तो भाई मैं एक बार कोशिश कर रहा है इसको निकालने की यहाँ पर हमने लगाया हुआ था निकल तो रहा है उसका जो प्रॉपर ग्लू है वो काफी बढ़िया से निकल रहा है यहां से अगर निकल गया तो हम इसको एक बार डैश बोड पर लगा के देख लेंगे तो नि आश बूड पर जिपकाने का पोजिशन देख ले थे एक बार कोशिश किया यहाँ पर लगाने की लेकिन लग तो जाएंगा लेकिन इससे ना जो हमारा कैमेरा है अगर यहाँ लग जाता है तो हमें व्यू प्रॉपर नहीं मिल पाएंगा और उसका एंगल प्रॉपर सेट होगा उसके बजाए यही पर लगाना सबसे बेस्ट लग रहा है मुझे यहां से कवर भी हो जाएगा रोड हमें अगर व्लोगिंग करना है तो उसके लिए बहुत बढ़िया रहेंगा यह तो फटाफट से मैं इसको वापस से यहां पर लगा दिया है मैंने अब इसका सक्षन बटन जो है वो मैं प्रेस कर देता हूँ आकि यह निकले ना फिर से कभी बहुत ही जबरदस्त है ग्रिप बहुत ही जबरदस्त है कुछ भी if and but मैं नहीं बोलूंगा इसके बारे में बहुत ही सही है तर भी काफी attractive लग रहा है मुझे quality भी अच्छी है तो इसको अपन यूज करने वाले है as a vlogging setup और प्लस अपना वीडियो निकालने के लिए अगर इनके इस गरज पढ़ती है तो ऐसा कुछ है अपना इसके बारे में बताना रहे गया था यह एक छोटा सा mount है जो कि हमारे इसी के जो यह विंड्स है और यहाँ पर यह वाला जो mount है यहाँ से इसको निकाल कर यहाँ पर इस पर लगा सकते है और उससे यह जो है अपना mobile hold कर लेंगा तो यह भी काफी अच्छा दिया हुआ है त I like this product और काफी हद तक recommend करने की लायक है